Hey guys, welcome back to our new video. मैं हूं आपका दोस्त मनीष। दोस्तों आज हमारे सामने खड़ी है all new Tata Harrier facelift 2023 and दोस्तों वेरिएंट की बात करें तो दोस्तों ये है आपका pure plus S variant. So मतलब एस मतलब सनरूफ आपको देखने को मिलती है इस वाले वेरिएंट में। एंड एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो 19.69 लाख रुपए इसका एक्स शोरूम है। ऑन रोड प्राइस दोस्तों आपकी अप्रॉक्स साढ़े तेईस लाख रुपए की ये कार आपको पड़ जाती है ग्वालियर मध्य प्रदेश में। सो, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम करेंगे इस कार का कंप्लीट walkaround एंड जानेंगे कि आपको इस न्यू tata harrier facelift में जो कि आपका प्योर प्लस एस वेरिएंट है उसमें आपको क्या क्या फीचर्स कंपनी ऑफर करती है साढ़े तेईस लाख रुपए देने के बाद। ठीक है, तो दोस्तों आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करेंगे, वीडियो को स्टार्ट करेंगे। तो फ्रंट से अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ देखिए आपको जो इसमें कनेक्टिंग डी आर एल्स देखने को मिल जाते हैं from point A to point B. And अगर टर्न सिग्नल की बात करें तो ये दोस्तों आपका पार्ट है, ये आपका टर्न सिग्नल का काम करेगा। एंड अगर आप इसके टर्न सिग्नल बंद करते हैं, आपका जो रहता है हज़ार्ड बंद कर दोगे तो ये आपकी कनेक्टिंग डी आर एल्स हो जाएंगी। लाइट सेटअप नीचे है जो कि आपका प्रोजेक्टर वाइट लाइट है एंड लाइट इसमें आपको मिलती है ऑटोमेटिक। फॉग लैम्प आपको देखने को नहीं मिलेगा। सेंटर में आप दोस्तों जैसे ही आते हैं तो टाटा का लोगो, ग्रिल मिलेगी पियानो ब्लैक फिनिश में। लोअर ग्रिल की बात करें तो ये सेंटर वाला पार्ट आपको पियानो ब्लैक फिनिश में पूरा देखने को मिलेगा, प्लस मैट ब्लैक भी आपको देखने को मिलता है। नंबर प्लेट की डेडिकेट पोजीशन है। साथ ही नीचे देख लीजिए ग्राउंड क्लियरेंस, तो आपको 205 एम का ऑलमोस्ट ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। तो फ्रंट से कुछ इस टाइप से मिलता है, रडार वगैरह आपको देखने को नहीं मिलता दोस्तों उसमें कुछ भी। बाकी यहाँ बात करें तो देख लीजिए आपको फ्रेमलेस वाइपर मिलते हैं। साथ ही ऊपर बात करें ऑटो रेन सेंसिंग वाइपर भी कंपनी आपको ऑफर करती है एंड इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा नहीं मिलेगा। तो फिलहाल अगर इसकी लेंथ की बात करें तो 4.6 मीटर की इसमें आपको लेंथ मिल जाती है एंड व्हील बेस आपको मिलता है 2741 मिलीमीटर का, यानी काफ़ी अच्छा आपको इसमें व्हील बेस मिल जाएगा। टायर साइज़ तो यहाँ देखिए दोस्तों आपको जो टायर साइज़ मिलता है वो two thirty five sixty five R seventeen का टायर साइज़, ट्यूबलेस टायर है। फ्रंट में कंपनी डिस्क ब्रेक ऑफर करती है, प्लस आपको ये बिल्कुल नॉर्मल से देखने वाले एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं, जिसके लुक्स काफ़ी अच्छे, मतलब सिमिलर है पुरानी वाली harrier की तरह। बट जो नए वाले डिज़ाइन की बात करें तो वो देखिए दोस्तों कुछ इस टाइप से आपको नए वाले डिज़ाइन देखने को मिलते हैं नई वाली harrier में। ये भी नई वाला harrier है बट ये आपका बेस मॉडल टाइप में ही है, तो उसमें आपको यही वाला डिज़ाइन मिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं। एंड रियर टायर की बात करेंगे तो यहाँ दोस्तों आपको normal drum brake company offer करती है, फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक रहेंगे। यह है इसका साइड मिरर जो कि ग्लॉसी ब्लैक में है, इसमें आपको मिलते हैं टर्न सिग्नल, प्लस ये रहेंगे आपके auto foldable and electrically adjustable. कोई भी आपको क्रोम के एलिमेंट्स नहीं मिलेंगे, रूफ रेल्स मिल जाती है, ऊपर पैरानोमिक सनरूफ भी मिल जाएगी। चलिए बहुत बढ़िया है। कुछ इस टाइप से आपको उसकी साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है। प्लस बैक प्रोफाइल की बात करें तो ये देख लीजिए इसकी back profile and fuel lid इधर आपको देखने को मिलता है। और साथ ही अगर टैंक कैपेसिटी की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको ऑलमोस्ट 55 लीटर की टैंक कैपेसिटी कंपनी ऑफर करती है।
अब हाइट की बात करें तो दोस्तों आपको 1.7 मीटर के इसमें आपको हाइट मिल जाती है। बैक में चेंजेस क्या मिलते हैं, कनेक्टिंग टेल लाइट सेक्शन मिल जाएगी यूनिट जो कि यहाँ तक आती है। एंड ये आपके टर्न सिग्नल एंड डिज़ाइन की बात करें तो काफ़ी अच्छा आपको इसमें डिज़ाइन मिल जाएगा। बीच में टाटा का लोगो, नीचे आपको कैमरे की प्लेसमेंट, harrier की बैजिंग देखने को मिलती है एंड वाइपर मिल जाएगा। डिफॉगर दोस्तों नहीं मिलता। High stop mount light, washer, ऊपर शार्पिन एंटीना प्लस छोटा सा स्पॉइलर भी मिल जाता है। अब पीछे देखिए दोस्तों पार्किंग सेंसर की बात करें ना तो सिर्फ आपको दो पार्किंग सेंसर कंपनी ऑफर करती है। एंड जो लोअर बम्पर है कुछ स्टेप से मिलता है, जो कि आपके सिल्वर सटन फिनिश में आपको दोस्तों देखने को मिल जाता है, काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। साथ ही हम स्टेपनी व्हील की बात करेंगे तो आपको नीचे की तरफ ये देखिए स्टेपनी व्हील मिल जाता है, ठीक है। एंड इसकी बॉडी कुछ इस टाइप से बढ़िया लगती है देखने में। सो बैक में दोस्तों इतना ही कुछ आपको देखने को मिलता है। अब टेल गेट की बात करें या बूट स्पेस की, तो टेल गेट ओपन करते हैं एंड यहाँ बात करें तो आपको दोस्तों रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है, बटन दबाएंगे कुछ इस टाइप से ओपन होगा। यह आपका ग्रैब हैंडल एंड यहाँ का टॉप मॉडल लेंगे तो यहाँ बटन दबाते ही आपका टेल गेट बंद हो जाएगा। बाकी ये है इसका बूट स्पेस। पार्सल ट्रे दोस्तों इस मॉडल में आपको कंपनी ऑफर नहीं करेगी, आपका प्योर प्लस एस वाला वेरिएंट है। बाकी बूट स्पेस की बात करें तो 445 लीटर का इसमें आपको बहुत बड़ा बूट स्पेस देखने को मिलता है। एंड बात करें तो काफ़ी शानदार दोस्तों बूट स्पेस है, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा किया गया है। ईजिली दोस्तों आपके काफ़ी सारे बैग आ जाएंगे। साथ ही यहाँ सब ऊपर की दोस्तों सिर्फ स्पीकर की मतलब प्लेसमेंट मिल जाती है, बट सब ऊपर आपको नहीं मिलता, अंदर खाली है। लाइट्स वगैरह की बात करें तो दोस्तों यहाँ देखने को नहीं मिलती। एंड इसको उठाएंगे तो यहाँ पर आपको फ्लैट मिलता है, स्टेपनी व्हील आपको नीचे मिल जाएगी, ठीक है। तो बूट भी काफ़ी अच्छा है, इतना ही कुछ मिलता है। चलिए बंद करते हैं इसको। ड्राइवर साइड डोर की बात करेंगे हम तो ये देखिए रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है, बॉडी कलर डोर हैंडल्स मिल जाते हैं। डोर ओपन करेंगे, डोर पैनल की बात करेंगे तो दोस्तों आपको ब्लैक कलर का डोर पैनल देखने को मिलता है। ये आपको पूरा फैब्रिक का पार्ट्स मिल जाता है। बाकी यहाँ पावर विंडो है, कंट्रोल्स, डोर ओपनर एंड ये सिल्वर सटन फिनिश आपको मिलेगा, काफ़ी अच्छा लगता है। स्पीकर प्लस बोतल स्पेस, नीचे आपको लाइट्स मिल जाती हैं। मिरर सेट करना है, इसके कंट्रोल्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। सीट हाइट की बात करें तो वो आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा। साथ ही आपका रहेगा मैनुअल वेरिएंट। एंड सीट की बात करें तो आपको फैब्रिक के साथ ये सीट देखने को मिलती है एंड सीट डुअल टोन में रहेंगी दोस्तों, आपको काफ़ी बढ़िया लगती है। बाकी कुछ इस टाइप से आपको इसमें इंटीरियर देखने को मिलेगा। तो चलिए चलते हैं कार के अंदर एंड वहीं बैठ के सारी बातें करेंगे। सो, दोस्तों अभी हम बैठे हैं न्यू वाली harrier pure plus s के अंदर एंड इंटीरियर दोस्तों आपके सामने जो कि काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है। एक्स शोरूम मैं बता ही चुका हूँ, 19.69 लाख रुपये इसका एक्स शोरूम है। सो उसमें आपको क्या क्या फीचर्स कंपनी ऑफर करती है। स्टीयरिंग व्हील की बात करें, फ्लैट मिलता है, ये आपको सिल्वर सटन फिनिश मिल जाएगा। बाकी लेदरेट आपको स्टीयरिंग व्हील मिलता है, लेकिन लेदर रैप है। बीच में आपको टाटा का लोगो मिलता है। एंड राइट साइड की बात करें, क्रूज कंट्रोल वगैरह आपको देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं, जैसे नेविगेशन वगैरह हो गया, मैप वगैरह, मतलब जो भी सारे कंट्रोल आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। बाकी राइट साइड आपको वॉल्यूम कंट्रोल्स हो गए, ब्लूटूथ एंड वॉइस कमांड वगैरह देखने को मिलता है। अब स्टीयरिंग की बात करेंगे तो आपको देखिए टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों आपको स्टीयरिंग देखने को मिलेगा। यहाँ आपको मिलते हैं लाइट्स के कंट्रोल, ऑटोमेटिक लाइट्स है, वाइपर मिलते हैं, ये भी दोस्तों आपके ऑटोमेटिक है। साथ ही ये है इसका क्लस्टर जो कि दोस्तों आपको मिलता है 10.23 इंच का, जो कि फुली डिजिटल है एंड काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। अगर इसकी बात करें इसको ऑन करने का तो दोस्तों ये कुछ इस टाइप से देखिए ये होता है ऑन एंड बहुत ही प्यारा लगता है जब ये ऑन होता है, टाटा मोटर्स लिख के आता है, काफ़ी शानदार लगता है। ये देखिए कुछ इस टाइप से ऑन होता है। बाकी इसमें आपको T P M, E P M सब कुछ आपको शो कर देता है, ठीक है। ऊपर ये दोस्तों बात करें हार्ड प्लास्टिक का यूज़ मिलता है, ये भी आपका हार्ड प्लास्टिक है, सारा आपका हार्ड प्लास्टिक में देखने को मिलेगा। इंफोटेनमेंट स्क्रीन की बात करें तो उसमें दोस्तों आपको 10.25 इंच की इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलती है, जो कि दोस्तों आपको सपोर्ट करती है Android Auto and Apple CarPlay. साथ में इस दोस्तों कार में आपको 360 डिग्री कैमरा नहीं मिलेगा। ये वाला दोस्तों आपको प्लास्टिक है ना, ये आपको काफ़ी अच्छा टच में मिल जाता है। बाकी ये आपको ग्लॉसी ब्लैक एलिमेंट्स में मिल जाएंगे। ये पूरा आपको दोस्तों टच पैनल देखने को मिलेगा एंड इसमें आपको ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है, but but climate control AC नहीं मिलेगा, ठीक है। नीचे बात करें तो आपको 45 वोल्ट का super fast C type charger and USB, बाकी मोबाइल रखने का स्पेस यानी वायरलेस चार्जर आपको नहीं मिलेगा। ये दोस्तों आपके मोड्स हो गए, देख लीजिए कुछ इस टाइप से हो गया, या rough road modes वगैरह आपको सब देखने को मिलता है।
Rough road mode is activated.
बाकी ये सिटी मोड्स वगैरह मिलते हैं, ठीक है।
City drive mode activated.
कुछ इस टाइप से सारा क्लस्टर आपको देखने को मिलेगा। ये आपके गियर नॉब एंड ये आपका रहेगा six speed manual variant. Plus बात करें ये ये आपका होगा हैंड ब्रेक, कुछ इस टाइप से इंगेज होता है, जैसे जहाज़ का होता है कॉकपिट में दोस्तों, उस टाइप से ये एंगेज होता है। बाकी टू कप ग्लास होल्डर की दोस्तों आपको वही पुरानी वाली देखने को मिलेंगी, ठीक। आर्मरेस्ट की बात करें, फैब्रिक में है, ओपन करेंगे, अंदर देखिए 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है, साथ में एक यूएसबी एंड सी टाइप का चार्जिंग पोर्ट भी मिल जाएगा। यह है इसकी सीट एंड सीट क्वालिटी की बात करें, काफ़ी अच्छी इसमें आपको सीट क्वालिटी देखने को मिलती है। फैब्रिक में है बट क्वालिटी वाइज बात करें कुशनिंग काफ़ी अच्छी है। साथ ही नीचे आपको मिलता है ग्लव बॉक्स, जो कि आपका सॉफ्ट ओपनिंग है दोस्तों, ठीक है। एंड मिरर की बात करेंगे तो ये आपको मैनुअली करना पड़ेगा। एंड ये है दोस्तों इसके सनवाइजर, क्वालिटी बहुत ठीक है दोस्तों, देख लीजिए आप, ठीक है। इधर बात करें तो यहाँ भी आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलेगा। बाकी कैबिन लाइट्स आपको मिलती हैं वाइट कलर की। साथ ही देखिए सनरूफ भी आपको, यानी पैनोरामिक सनरूफ कंपनी ऑफर करती है pure S, pure plus S वाले वेरिएंट में। ये कुछ इस टाइप से ओपन होता है, काफ़ी ह्यूज है दोस्तों, मतलब आप चाहें तो आराम से इसके मज़े ले सकते हैं, ठीक है। चलिए बंद करते हैं इसको। तो दोस्तों बाकी कुछ इस टाइप से मिलता है आपको इस कार में इंटीरियर एंड इसमें आपको मिलते हैं चार स्पीकर प्लस दो ट्विटर एंड छः मिल जाते हैं एयर बैग, यानी सेफ्टी के साथ दोस्तों कोई भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलेगा इस tata harrier में। तो चलिए अब चलते हैं इसकी बैक वाली सीट पर, वहाँ बैठ के बात करेंगे।
सो ये दोस्तों उसका बैक डोर पैनल, ये पूरा हार्ड प्लास्टिक है। यहाँ ट्विटर देखो आपको सिर्फ स्पेस मिलता है, ट्विटर नहीं मिलेगा। नीचे आपको स्पीकर मिल जाता है, बोतल स्पेस, मोबाइल रखने का स्पेस है, पावर विंडो है, कंट्रोल्स कुछ यहाँ मिलते हैं। ये पूरा आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ मिल जाएगा, ठीक। यह है इसका इंटीरियर, ये रहेगा आपका five seater variant. And interior की बात करें तो काफ़ी अच्छा आपको इसमें इंटीरियर मिल जाता है। तो चलिए पहले हम बैठते हैं गाड़ी के अंदर। एंड बैठने के बाद जो आपको फर्स्ट व्यू आएगा दोस्तों डैशबोर्ड का कुछ इस टाइप से आने वाला है, तो बढ़िया लगता है देखने में। साथ ही बात करेंगे नी रूम की, तो दोस्तों ये सीट मेरे हिसाब से एडजस्ट है, काफ़ी अच्छा नी रूम है। एंड थाई सपोर्ट काफ़ी बढ़िया दोस्तों इस कार का, मतलब मस्त एक नंबर। बाकी यहाँ देखिए आपको कोई भी आज वेंट्स की प्लेसमेंट नहीं मिलती, बट नीचे आपको एक सी टाइप का एंड एक यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिलता है। बाकी वेंट की बात करें तो एसी वेंट्स आपको साइड पिलर में देखने को मिल जाएंगे दोनों साइड। एंड ऊपर आपको पैनोरामिक सनरूफ से मिलता है। प्लस यहाँ बात करें तो आपको वाइट लाइट्स देखने को मिल जाएंगी। फिक्स्ड ग्रैब हैंडल्स भी आपको मिल जाते हैं। साथ ही हम सीट की बात करेंगे तो दोस्तों आपको सिक्सटी फोर्टी में स्प्लिट सीट मिलने वाली है। एंड हेडरेस्ट दोस्तों आपको मिलते हैं दो, जिससे आप एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तीनों पैसेंजर के लिए आपको सीट बेल्ट मिलती है। एंड साथ ही बात करें तो यहाँ पर आपको आइसोफिक्स सीट चाइल्ड माउंट मिलती है दोनों की दो। बाकी आप सीट को रिक्लाइन वगैरह भी कर सकते हैं। पीछे आपको पार्सल ट्रे देखने को नहीं मिलेगी, बट बूट स्पेस काफ़ी ज़्यादा है पीछे। सो दोस्तों ये है आपकी Tata Harrier pure plus S वाला वेरिएंट एंड कुछ इस टाइप से इसमें आपको इंटीरियर एंड डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है। सो दोस्तों tata harrier में जो आपको डीजल इंजन मिल जाता है दोस्तों, वो आपको मिलता है क्राइटे 170 वाला नहीं, पुराना वाला इंजन मिलता है, बट ये B S six second phase में दोस्तों इंजन है। सो अगर इसकी रिफाइनमेंट की बात करें तो पहले से दोस्तों इसमें आपको बेटर रिफाइनमेंट देखने को मिलता है। एंड पावर फिगर की बात करें तो 167 B H P and 350 newton metre का टॉर्क एक कार आपको प्रोड्यूस करके देती है। बाकी बोनट में आपको इंसुलेशन देखने को जरूर मिल जाएगा। साथ ही हम बात करेंगे माइलेज की, तो 16-17 का दोस्तों कंपनी इसमें एवरेज क्लेम करती है। एंड काफ़ी नीट एंड क्लीन दोस्तों आपको इसमें इंजन का लेआउट देखने को मिल जाता है। सो फ्रेंड्स ये था आपका complete background of all new Tata Harrier 2023 facelift. Variant की बात करें दोस्तों प्योर प्लस एस वाला वेरिएंट है। एक्स शोरूम आपका पड़ता है उन्नीस लाख पचास हज़ार रुपये। एंड इसमें अभी चल रहा है आर टी ओ में फिफ्टी परसेंट ऑफ अगर आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं एंड इसे अगर रजिस्टर करवाते हैं ग्वालियर में तो। सो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड इस वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। जुड़े रहे हमारे साथ दोस्तों ऐसी और नई कार की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।